हेलो प्यारे बच्चों, आज हम आपकी क्लास टेंथ का साइंस का बच्चों quiz अभ्यास करेंगे। 21 से लेकर 27 अगस्त का आपका ये quiz अभ्यास है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं और अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करवा सकते हैं। तो चलिए बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन है, तेजस ने अपनी सफेद शर्ट पर हल्दी गिरा ली, यदि वह इसे साबुन से धोता है तो क्या होगा? तो बच्चों आपको पता ही है, अगर कपड़ों पर हल्दी लग जाती है और उसे हम साबुन से साफ करते हैं तो उसका जो कलर होता है वो रेड हो जाता है। आप खुद भी करके देख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा? सेकंड नंबर वाला, पीला दाग लाल हो जाएगा। आप अपनी मम्मी से भी पूछ सकते हो क्या ऐसा होता है। अगला है, इनमें से कौन सा एक संपर्क बल का एक उदाहरण है? तो बच्चों इसका फोर्थ वाला आंसर सही आएगा, एक बार चुंबक एक पेपर क्लिप को बिना छुए चलता है। अगला प्रश्न है, राम ने देखा कि उसके बड़े भाई महेश ने चेहरे के बाल बढ़ाने शुरू कर दिए हैं। महेश के चेहरे पर बाल होने का एक संभावित कारण क्या है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा सेकंड, यौनावस्था आने पर वृषणों से टेस्टोस्टेरोन का स्राव होना। तो बच्चों इसका आंसर आएगा सेकंड वाला। अगला है चौथा, एक प्रकाश किरण का समतल एक समतल दर्पण पर एक आपतित होती है जो दर्पण के समतल से के कोण पर है। यदि समतल दर्पण के साथ का कोण बनाता है तो प्रतिबिंब का कोण क्या होगा? तो इसका आंसर आएगा बच्चों 90 डिग्री, यानी फोर्थ नंबर वाला आंसर सही आएगा। पांचवा प्रश्न है, वर्तमान में हम एक कोरोना वायरस महामारी के बीच में हैं, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापक रूप से फैले इस संक्रमण को रोकने का प्रभावी तरीका नहीं है? तो बच्चों आप स्कूल भी कोरोना वायरस के कारण नहीं जा पा रहे हैं, इतनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो बताना है कि इसको रोकने का तरीका कौन सा नहीं है। तो बच्चों रोकने का तरीका साबुन और पानी से हाथ धोने से कहा जाता है कि कोरोना वायरस खत्म हो जाता है, और आपस में कम से कम छह फीट की दूरी बनाए रखना ये भी सही है। भीड़ से बचे या कहीं जाते तो मास्क लगाएं। तो ये तो चीजें बच्चों कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन जो फोर्थ वाला है वो आंसर गलत है। यदि आपको संदेह है कि आप संक्रमित हो सकते हैं तो चुप रहे और न किसी से बताएं, ऐसा तो नहीं होगा बच्चों। तो इसका जो फोर्थ नंबर वाला आंसर है वो इसका ऑप्शन सही आएगा। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सबसे अधिक विसरण दर्शाता है? तो बच्चों फोर्थ ऑप्शन है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये आएगा इसका आंसर। एक दस किलोग्राम द्रव्यमान के पिंड का वेग पांच है में दस मिनट सेकंड हो जाता है, इस पर लगाने वाला बल क्या है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा फर्स्ट वाला बीस एम। आठवां है, कुछ बच्चे यह पता लगाने की कोशिश कर रहे थे कि तीन बल्बों में से कौन सा बल्ब सबसे अधिक चमकीला था। इनमें से कौन उत्तर ज्ञात करने के लिए सबसे अधिक सबसे अच्छी शुरुआत हो सकती है? तो बच्चों इसका उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर तीन, यदि हमारे पास प्रकाश के बल्ब की चमक को मापने का एक तरीका हो तो यह मदद करेगा। नौवां प्रश्न है, ऋणात्मक कार्य की स्थिति में बल और विस्थापन के बीच का कौन होता है? तो बच्चों इसमें आएगा 180 डिग्री, यानी फ़र्स्ट नंबर वाला आंसर। आपको यह वन टू थ्री लिखते जाना है साइडों में, जो आपका ऑप्शन सही होगा। दसवां है, निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा कोक, पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है। इसका ऑप्शन है बच्चों चार नंबर वाला आंसर। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, उस जीव की पहचान कीजिए जिसके प्रजनन के तरीके और निषेचन की विधि को उसके साथ सही तरीके से युग्मित किया गया है। तो बच्चों इसका आंसर आएगा फोर्थ नंबर वाला, कौवा अंडप्रजक बाहरी निषेचन। तो फोर नंबर वाला ऑप्शन आपका सही आएगा। अगला है बच्चों बारहवां, रदरफोर्ड के प्रयोग से निम्नलिखित में से कौन सा प्रेक्षण थॉम्सन के इस प्रस्ताव को अस्वीकार करता है कि परमाणु एक धनायनित क्षेत्र है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा केवल प्रेक्षण, फ़र्स्ट नंबर। तेरहवां प्रश्न है, आंत और श्वसन पथ जैसे अंगों के स्तर को सतह क्षेत्र के की बहुत आवश्यकता होती है, ऐसे स्थानों में किस प्रकार के उपकला ऊतक पाए जाते हैं? तो बच्चों इसका आंसर आएगा स्तंभकार उपकला, यानी फ़र्स्ट नंबर वाला ऑप्शन। चौदहवां है, यदि दो निकायों के द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाता है और उनके बीच की दूरी को आधा कर दिया जाता है तो उनके बीच नया गुरुत्वाकर्षण बल मूल बल के कितने गुना है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा सोलह, फोर्थ आंसर। पंद्रहवां प्रश्न है, तालिका में विभिन्न क्षेत्रों में औसत वार्षिक तापमान के बारे में जानकारी दर्शाई गई है। ऐसी परिस्थितियों में जीवित रहने के लिए जानवरों के लिए कौन सा अनुकूलन सबसे उपयुक्त होगा? तो बच्चों इसका आंसर होगा फ़र्स्ट वाला, नमी के संरक्षण के लिए मोटी त्वचा। तो बच्चों इसका आंसर आएगा फ़र्स्ट वाला। तो बच्चों पंद्रह हम कर चुके हैं, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। यहाँ पर बच्चों ग्राफ दिया गया है, तो यहाँ दिया गया ग्राफ 1850 से 2019 तक का वैश्विक तापमान में वृद्धि को दर्शाता है। यह पृथ्वी को कैसे प्रभावित करेगा? तो बच्चों इसका आंसर आएगा फोर्थ वाला, तापमान में वृद्धि से ग्लेशियर पिघलेंगे और समुद्र के स्तर में नाटकीय रूप से वृद्धि होगी। तो फोर्थ नंबर वाला आंसर इसका राइट आएगा। सत्रहवां प्रश्न है, दर्शाए गए उपकरण का उपयोग करके पानी और एसीटोन के मिश्रण को अलग किया जाता है। अलग किया गया एसीटोन कहाँ एकत्र होगा? तो बच्चों इसका आंसर आएगा एस, मतलब यहाँ।
तो इसका आंसर आएगा फोर्थ वाला। अगला है एटीन, यदि तीन परमाणु एक्स वाई जेड के नाभिक की संरचना चित्र में दी गई है, उनके बीच क्या संबंध है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा थर्ड, एक्स और वाई समस्थानिक है, जेड एक्स आयन है। तो बच्चों थर्ड नंबर इसका आंसर सही होगा। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, एक गेंद को पकड़ने के लिए एक एथलीट हवा में सीधे ऊपर की ओर कूदता है। यदि उसने ऊपर की ओर कूदने के लिए पॉइंट चार सेकंड का और नीचे आने के लिए पॉइंट चार सेकंड का समय लिया तो वह कितनी ऊंचाई तक ऊपर कूदा कूदा? तो इसका उत्तर आएगा बच्चों दो दशमलव तीन पाँच दो मीटर। तो बच्चों इसका आंसर सेकंड वाला आ जाएगा सही। अगला है बच्चों लास्ट क्वेश्चन है आपका, पचास किलोग्राम का एक बास्केटबॉल खिलाड़ी एक शॉट बनाने के लिए लंबवत ऊपर की ओर कूदता है। अपनी छलांग के शीर्ष पर वह बास्केटबॉल को चार मिनट सेकंड की गति से फेंकता है। गेंद गेंद छोड़ने के तुरंत बाद उसका प्रतिक्षिप्त वेग क्या होगा? बास्केटबॉल का द्रव्यमान 600 ग्राम है। तो बच्चों इसका आंसर आ जाएगा नंबर फर्स्ट पॉइंट ज़ीरो चार आठ मीटर मिनट सेकंड। तो इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन सही आएगा। ठीक है, तो इसी के साथ आपका आज का quiz जो मिला था आपको कंप्लीट होता है। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा ताकि आपकी प्रॉब्लम को सोल्व किया जा सके। Thank you.